आप भी हैं बिहार राज से और आप शुरू करना चाहते हैं एक छोटा सा बिजनेस जो काफी कम फूजी में स्टार्ट हो जाए तो आज की इस वीडियो में मैं टॉप फाइव स्मॉल बिजनेस के बारे में बताने वाला हूं जो अगर आप बिहार से हैं तो बिजनेस को बिह वीडियो के अंतक और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं चैनल को सब्सक्राइब कर देए साथी बेल आइगन को क्रेश कर देजेए चलिए शुरू करते आज के इस नोलेजवल वीडियो को तो दोस्तों बिहार में स्टार्ट की जाने वाली टॉप फाइव स्मॉल वीजनेस आइडिया कुछ इस परकार से हैं फर्स नमर पे जो है वो हमारा आता है किरिसी अधारित बेवसाय अगर आप बिहार के गाउं से बिलॉंग करते हैं और अगर आप किरिसी अधारित बेव चाहते हैं तो आप कर सकते हैं जैविक खेती जैविक खेती के मतलब हुआ कि जैसे फल और सबजीयों का उगाना और उसे नजदी की जो है मार्केट में सेल करना देखे हमारे गाउं में बेरोजगारी बहुत रहती है बेरोजगारी के साथ साथ हमारा भारत देश जो है एक क्रीसी परधान देश है तो अगर आप अपने जैसे अपने गरामीं छेत्र के डिमांड के अनुसार या सहरी छेत्र के डिमांड के अनुसार अगर छोटा है अगर आपके पास जमीन है तो उसší न्भा特 ¿ को उगा कर और उसे नद्डिकी मार्केट में अगर आप सेल करते हैं तो आप अच्छा मुनाफा कमाते हैं दोस्तों हम सभी लोग जानते हैं कि बिना जानकारी और बिना मेहनत के कुछ भी नहीं होता है मैं अगर आपको बता रहा हूँ कि भाई फल और सब्जी का खाद लगेगा इसका जानकारी जूटाना जो है काफी इस technology के जमाने में अभी Google पे आपको हर चीज जो है उपलब्द मिल जाता है कहा जाता है कि इस जमाने में जो है सबसे वारा अगर गुरू और टीचर माना जाता है तो वो Google को माना जाता है कहीं भी लोग अगर फसते हैं चाहिए इस वर्ड का अगर उसे उसका हिंदी जानना होता है या हिंदी का इंग्लिश जानना होता है या किसी चीज पर रिसर्च करना होता है तो गूगल से उन्हें बहुत सारा सहारा जो है मिल जाता है अगर आप अपने छोटे से छोटे जमीन पर फल और सब्जी जानकारी ले करके उगाते हैं और उसे नजदी की मार्केट में सेल करते हैं तो आप एक बेहतर मुनाफ़ा कमा सकते हैं और अपने बेरोजगारी को दूर कर सकते हैं अपना जीवी का चला सकते हैं नेक्स जो है मुर्गी पालन जैसे रिसी अधारित सब्सक्राइब करते हैं ड programmes सब्सक्राइबॉजब देख लीज़े बहुत सारे यूटूबर peng मैं रमिटेव क्या सब्सक्राइब करें हैं बोग को हैं प्लबरれて वाकृपड hormones कि अधारित सीत्र में यह सब आता है ज्ञाओं में अगर जगह है तो आस्थानिय उपवज करके अक्षार हो डिया सकते हैं दूसरा जो है हमारे बिहार के लिए वो है फूड फ्रोसेसिंग यानि अगर आप गाउं में है और गाउं में अचार और जैम बनाते हैं मतलब अस्थानिय उपज का उपयोग करके अचार और जैम जैसा पोड़क्त का निर्मान करते हैं और उसे एक बेहतर पैकेट बना करके और जो है आप मार्केट में सेल करते हैं तो आप एक अच्छा मुनाभा कमा सकते हैं क्योंकि देखिए अचार और जैम बनाना गाउं में कोई जो है बड़ी बात नहीं है छोटा मुटा अगर नोलेज लेना है तो वो वीडियो या अथवा गूगल पे जाके नोल सकते हैं जो लगभग 1500 से 2000 के बीच में आ जाएगा और इसका बेस्ट सिलिंग आता है एकदम बहतर सिलिंग आता है इस मशीन को पर्चेज करने के लिए आप मेरे डिक्रिप्शन बॉक्स में जा सकते हैं वहां पे लिंक दिया हुआ है आप इसको ऑनलाइन अपने घर पे मं करना जो है बिजने स्थानी शुरूतों से मसाले की खेटी करना एक पैक करके बेचना देखिये अगर आप स्मॉल बिजने समे अगर अगर की मसाले की देखा ज he तो अगर आप खड़ा मसाला पैकिंग करके अगर सेल करते हैं तो वो भी आप एक अच्छी तरीके का बिजनेस है और उससे भी आप एक बहतर जीवी का चला सकते हैं जैसे गाओं देहात में होता है कि बहुत सारे लोग जो है पैकिंग करके आप उसे मार्केट में सेल कर सकते हैं चौथा जो भी हमारा बिजनेस है वो है हस्त सिल्प और कारीगर बस्तर देखें अभी क्या हो रहा है हमारे बिहार में जो है मिथला पैंटिंग काफी फेमस है ऐसे में अगर आप पैंटिंग में रूची रखते हैं तो ये बिजनेस आप के लिए काफी बेस्ट सावित होगा क्योंकि देखें वो को होता है ना कि अपना कलाकारी सीध करके वो जो है अपने मुनाफा को इंकिरीज करते हैं तो अभी क्या है अभी ऑनलाइन का जमाना है बहुत सारे वेबसाइट है अमेजों फ्लिपकार्ट मीशो इस तरीके का बहुत सारा वेबसाइट है जहां पर आप अपना कलाकारी करके अगर आप बिहार से हैं अगर आप पेंटिंग जानते हैं या फिर कोई अच्छा ववस से जूर करके आप बेहतर मुनाफ़ा ले सकते हैं तो यह सब जो भी मैं बिजनेस आइडिया जो दो दे रहा हूं यह काफी कम मीनिमम पूंजी में स्टार्ट होने वाला है इंड्रोयट फोन के दाम में जो है अभी लोग क्या करते हैं कि देड़ देड़ दो लाग का जो है क् फोन परचेज कर लेते हैं तो उससे कई गुना कम में जो है आप इस तरीके का जो है बिजनेस स्टार्ट करके अपने जीविका को चला सकते हैं हमारा लाश्ट जो है यह काफी इंपोर्टेंट है बिजनेस और यह खास करके उन महिलाओं के लिए है जो महिलाए जो है वो हा डिमांड हर घर में हर घर में या हर पूजाते ओहार में क्या होगा कि दीप जरूर जलाया जाता है तो उस अनुसार से हमारे भारत के प्रामपरी के जो है संसकार को बनाये रखने के लिए कितने भी लाइट आजाए लेकिन दीप जो है वो लोग जलाते ही है चाहे पूजाते ओहार हो या घर में साम के समय जलाना हो तो जलाते हैं वैसे में रूई बाती का निर्मान अगर गाओं में करते हैं या भीहार की महलाए इसे स्टार्ट करते हैं तो काफी अच्छा इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए दो टाइब की मसीन आती है और इस बिजनेस को पुरा डिटेल में समझने के लिए अगर आप चाहते हैं तो इसके उपर मैं एक वीडियो बना चुका हूं जिसका लिंक डिप क्रिप्शन बॉक्स में है आप जाए उस वीडियो को कर सकते हैं और कहां विजिट कर सकते हैं तो जाइए उस वीडियो को देखिए और जो है आप एक बेहतर बिजनेस जो है स्टार्ट कीजिए अपने गाउं के लिए मैं टॉप फाइब बिजनेस आपको बता दिया हूं जो आप अपने रूची के अनुसार और आप अपने कल सामुball सकते हैं साथ ही आगे मैं आपको इस तरीके का बिजनेस के बाके में बताऊं आप कमेंट में जरूरी केँए का अप स्टार्ट करना चाहते हैं और अगले वीडियो में एक नएइंफ बन्दे मात्रम